अस्सलाम वालेकुम चैनल खाना पकाना में खुश आमदीद। आज जो सब्ज़ी मैं आपके लिए बना रही हूँ वो है आलू मटर की सब्ज़ी। बहुत पसंद की जाने वाली ये सब्ज़ी और जब फ्रेश मटर आ रही हो तो बहुत ही मज़ा आता है इस सब्ज़ी का। बहुत जल्दी से बना लूँगी इस सब्ज़ी को, आप देखते रहें। और जो है वो इसका टेस्ट इतना अच्छा डेवलप होता है इस सीज़न में स्पेशली, क्योंकि यूजुअली हम लोग बाद में सीज़न के बाद भी बनाते हैं आलू मटर की सब्ज़ी, लेकिन उस वक्त के टेस्ट में और इस वक्त के टेस्ट में बड़ा डिफरेंस होता है। तो चलें, इसके लिए मैंने बस तीन दरमियानी साइज़ के जो हैं वो आलू ले लिए। इसी तरह से आ, मटर है मेरे पास, एक प्याली मटर है, दो टमाटर को मैंने काट लिया है, तीन मैंने बड़ी वाली हरी मिर्चें काट ली हैं और हरा धनिया मैंने बारीक चॉप कर लिया है। मसाले में कड़ी पत्ता है, साबित ज़ीरा मैं यूज़ कर रही हूँ, चॉप्ड लहसुन यूज़ कर रही हूँ, चार मेरे पास लाल मिर्चें हैं, नमक है, वन टीस्पून बराबर से काली मिर्च पाउडर है, वन टीस्पून ही फुल मेरे पास हल्दी है और वन टेबल स्पून फुल मेरे पास कुटी लाल मिर्चें हैं। तो चले आए शुरू करते हैं। पैन में मैंने सरसों का ऑयल लिया है। मैंने आ, आपकी मर्ज़ी है आप कुकिंग ऑयल ले लें कोई और, क्योंकि मुझे थोड़ा सा इसमें सरसों के तेल का टेस्ट अच्छा लगता है कुछ सब्जियों में, तो इस वजह से मैंने सरसों के तेल को गर्म किया है। और फिर इसमें मैं ये लहसुन सबसे पहले डाल दूंगी। लहसुन को अच्छी तरह से पका लेंगे, इसकी खुशबू आए, चॉप्ड लहसुन है ये देखें। अच्छा, ऑयल भी मैंने थोड़ा सा ज़्यादा इसमें यूज़ किया है क्योंकि सब्ज़ी इस तरह की सब्ज़ी में ज़रा ये होता है कि ऑयल हो साथ में तो अच्छा रहता है, और सरसों का ऑयल वैसे भी हेल्दी है, कोई ऐसे इशू नहीं है। अच्छा, इसमें मैं फिर ये ज़ीरा शामिल करूँगी, ये वाली मिर्चें शामिल करूँगी और ये कड़ी पत्ते की खुशबू भी बड़ी ज़बरदस्ती आ रही है, ज़ीरे की खुशबू। फ्लेम को बिल्कुल आपने लो रखना है ताकि ये जल ना जाए। इसके साथ ही मैं इसमें टमाटर ऐड कर दूंगी। और टमाटर को मैं इसमें फ्राई कर लूँगी। अच्छा, एक चीज़ खास बात ये भी है इसमें कि मैं इसमें प्याज का इस्तेमाल नहीं कर रही, ठीक है। आप इस तरह एक मरतबा बना के देखें टमाटर के साथ, आपको अंदाज़ा होगा कि टेस्ट इसका कितना अच्छा सा बनता है। तो बस इसमें जल्दी से मैं आलू डाल दूंगी।
ये सबसे पहले आलू डालूंगी और आलू को अच्छी तरह से टमाटर के साथ मिक्स करूंगी और इन मसालों के साथ, और फिर इसे मैं कवर कर दूंगी थोड़ा सा आलू को स्टीम में पकने के लिए। फाइव टू सेवन मिनट में इसे स्टीम में कवर करूंगी। ये देखें, टमाटर के पानी में आलू में स्टीम आ चुके हैं और इसमें देखें टमाटर का पानी, इसमें के आलू के तकरीबन थर्टी परसेंट जो है वो गलने का प्रोसेस हो चुका है। तो बस अब इसमें मैं ये जो मेरे पास मसाले हैं और नमक, ये मैं इसमें शामिल कर दूंगी और साथ ही मैं इसमें मटर भी शामिल करूंगी, क्योंकि इस वक्त मेरे पास ये मटर बॉइल्ड नहीं है, तो इसलिए मैं मटर इसी स्टेज पर इसमें ऐड कर रही हूँ, ताकि ये देखिए कितनी ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है इस सब्ज़ी की और इसका लुक देखें आप कितना ज़बरदस्त है। और इसमें ये करना ये है कि इसमें ज़ाहिर पानी का तो बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं होगा। इसे मैं मज़ीद लो फ्लेम पर कवर करूँगी। ये देखें, पाँच से सात मिनट के लिए मैंने इसको कवर किया था। तो अब ये देखें इसका लुक, इसमें ऑयल ऊपर आ चुका है और ये सब्ज़ी जो है वो तकरीबन अब तैयार है। बस इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से पहले भून लेना है। ग्रेवी इसमें अपन आप पर डिपेंड करता है, अगर आपको ग्रेवी पसंद है तो थोड़ी सी इसमें ग्रेवी आप रख लें, वरना इसे भून लें। यानी इसी स्टेज पर हम इसे डिश आउट कर सकते हैं हरा मसाला डालकर। वरना ये है कि इसको अगर आपने और भुना हुआ रखना है तो ये आप इसको भून लें थोड़ा, तो ताकि इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो कम हो जाए। और बस इस स्टेज पर जो है वो हम इसमें हरा धनिया बारीक जो हमने चॉप किया था और हरी मिर्चें मैंने काट ली थी, वो इसमें ऐड कर देंगे ताकि एक और अच्छा सा इसमें टेस्ट जो है वो इसका आ जाए, क्योंकि सब्जियों में हरा धनिया या हरी मिर्चों का टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आता है। और ये मटर भी देखें बस गल जाने चाहिए, तो वो प्रोसेस हो चुका है। अब इसे मिक्स कर लेंगे इसमें और मज़ीद इसको अच्छी तरह से चला लेंगे। इसके बाद इसे दम पर अगर रखना चाहें तो दो मिनट के लिए कवर कर दें और लो फ्लेम पर इसको छोड़ दीजिए दो मिनट के लिए। और अगर डिश आउट करना चाहें तो इस स्टेज पर इसे डिश आउट भी कर सकते हैं। मैंने दो मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर छोड़ दिया था और अब इसका लुक देखें कितना ज़बरदस्त है इसका लुक आया है। थोड़ा सा हरा धनिया जो है वो रख लिया था मैंने ताकि मैं इसमें बाद में ऐड कर सकूं। तो अब जब तैयार है ये डिश तो मैंने इसके ऊपर हरा धनिया थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दिया है इसी तरह से, और मज़ेदार सी ये रेसिपी तैयार हो गई है। मेरे चैनल को अगर आप नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी ऐसी ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।